हेलो एवरीवन इस वीडियो में हम चैप्टर सेवन डिस्कस करेंगे एनसीईआरटी क्लास एट्थ का, और ये चैप्टर होगा पौधे एवं जंतुओं का संरक्षण। और इंग्लिश में बोलेंगे इसको हम conservation of plants and animals ठीक है, देखिए, इस पूरे चैप्टर में हमारा जो पढ़ने का मतलब होगा वो सारी चीज़ें हम कौन कौन सी पढ़ेंगे? देखिए, यहाँ पे एक तो हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में जानेंगे, नेशनल पार्क्स के बारे में जानेंगे, इसके अलावा जो बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं उनके बारे में जानेंगे। इसके अलावा फ्लोरा एंड फोना के बारे में आपने सुना होगा, इनके बारे में भी हम यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, इसके अलावा जो एंडेमिक स्पीसीज होती हैं, ठीक है, उनके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। ठीक है तो इस तरीके से हम यहाँ पे उन सारे पॉइंट्स का डिस्कशन करेंगे जो आपका एटमॉस्फेयर जिनसे चलता है, आपने फ़ूड चेन के बारे में भी सुना होगा तो फ़ूड चेन के लिए कौन कौन सी चीज़ें आवश्यक हैं, पौधे क्यों आवश्यक हैं, पेड़ पौधे क्यों आवश्यक हैं, जंतु क्यों आवश्यक हैं, ठीक है, एक छोटे से छोटा बैक्टीरिया से लेकर एक बड़े से बड़ा हाथी तक एक फ़ूड चेन को बनाने के लिए ज़रूरी होता है। तो यही सारी चीज़ें हम यहाँ इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट हम यहाँ पे जो डिस्कस करने जा रहे हैं, वो करेंगे हम डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेस मतलब वनोन्मूलन। ठीक है, इसको बोलते हैं डिफॉरेस्टेशन। देखिए, फॉरेस्टेशन मतलब क्या हो जाएगा, वनों को लगाना, और डिफॉरेस्टेशन मतलब हो जाएगा वनों को खत्म करना। ठीक है, इसको बोलते हैं वनोन्मूलन। ठीक है, तो इसके कौन कौन से कॉजेज हैं, ये क्या है, इसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। देखिए, बहुत सारे दुनिया भर के पौधे और जंतु आपकी पृथ्वी पर पाए जाते हैं। ठीक है, और ये सारे पौधे और सारे जंतु एक एक चीज का इंपॉर्टेंस होता है। नेचर में जो भी चीज पाई जाती है उस एक एक चीज का इंपॉर्टेंस होता है। ठीक है, मानव जाति के लिए सारे, मानव जाति के अस्तित्व के लिए सभी आवश्यक ये होते हैं। ठीक है, और लेकिन आज की डेट में क्या हो गया, इन जीवों के अस्तित्व के लिए वनोन्मूलन या डिफॉरेस्टेशन एक बहुत बड़ा खतरा बन चुका है। ठीक है, वनों को समाप्त करके भूमि प्राप्त करना एवं दूसरे कार्यों के लिए उस भूमि का उपयोग करना, वनों में वृक्षों की कटाई करना, ये सारी चीजें आप आजकल हम करने लग गए हैं। ठीक है, तो मेन जो उद्देश्य होते हैं डिफॉरेस्टेशन के वो क्या होते हैं कि देखिए, डिफॉरेस्टेशन में आपको सबसे पहले हम वनों को खत्म इसलिए करते हैं क्योंकि हमें कृषि के लिए जमीन चाहिए होती है। ठीक है, कारखाने बनाने होते हैं, घर बनाने होते हैं, इनके लिए चाहिए। घर अब आप बनाओगे, कारखाना अगर आप बनाओगे तो इसमें कहीं ना कहीं किसी ना किसी प्रकार का फर्नीचर यूज करते हो। ठीक है, कई लकड़ी का ईंधन भी हम यूज करते हैं। हम ये नहीं सोचते हैं कि एक पेड़ सूखा हुआ है उसको अगर आप काटोगे तो लकड़ी का अच्छा ईंधन मिलेगा, लेकिन हम एक अच्छा खासा हरा भरा पेड़ काट देते हैं ईंधन के लिए। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं जो आपकी जिनके जो हम जिनके लिए डिफॉरेस्टेशन करते हैं। इसके अलावा कुछ नेचुरल रीजन है जिसमें आपका दावानल। दावानल एक्चुअली होता है कि जो जंगल की आग होती है उसको हम दावानल बोलते हैं, फॉरेस्ट फायर्स। इसके अलावा भीषण सूखा जो होता है ये भी एक इसका रीजन होता है, ड्रॉट्स जिसको हम बोलते हैं। ये भी आपके आ, कुछ रीजन होते हैं। सूखा पड़ जाता है तो जब वहाँ जमीन में पानी नहीं होगा तो पानी, जब पानी नहीं होगा तो पेड़ पौधे अपना जो प्रकाश संश्लेषण को यूज करके भोजन बनाते हैं वो कैसे बना पाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसमें पानी की आवश्यकता होती है, कार्बन डाइऑक्साइड की भी आवश्यकता होती है। कोई एक चीज अगर नहीं होगी तो उससे उनको प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अब देखिए कंसिक्वेंसेस ऑफ डिफॉरेस्टेशन। कंसिक्वेंसेस में अगर हम बात करें, इनके परिणामों की अगर हम बात करें तो इनसे हमें किस लेवल तक प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए सबसे पहला जो है कि अगर हम डिफॉरेस्टेशन करते हैं तो पृथ्वी पर जो ताप है और प्रदूषण है उसके स्तर में वृद्धि होती है, तो एक सबसे बड़ा तो कारण ये हो गया, ठीक है। इसमें होता क्या है एक्चुअली, जो पेड़ पौधे होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को श्वसन में, अपने श्वसन में उपयोग करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड का, आप ऐसे सोच सकते हो इसको, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड को अगर पेड़ पौधे कम होंगे तो ज्यादा से ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड आपकी यहाँ पर रहेगी। कार्बन डाइऑक्साइड अगर आपकी वायुमंडल में ज्यादा हो जाएगी तो सूरज से जो किरणें आती हैं, ठीक है, तो वो अर्थ से टकरा के जब वापस जाती हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड उनको वायुमंडल के बाहर नहीं जाने देती है, ठीक है। तो इससे जो आपका टेम्परेचर है अर्थ का, वो टेम्परेचर बढ़ने लगता है। इसके अलावा दूसरा जो है कि जो भूमि का जल स्तर है, ठीक है, आ, मतलब जिसको हम बोलते हैं कि ग्राउंड वाटर लेवल, ठीक है, उसका भी निम्नीकरण हो जाता है, मतलब वो भी क्या होता जा रहा है, धीरे धीरे कम होता जा रहा है क्योंकि पेड़ पौधे नहीं है, ठीक है। तो ये सीधी सीधी इन हर एक चीजों से हो क्या रहा है, डिफॉरेस्टेशन से प्राकृतिक संतुलन जो है वो प्रभावित हो रहा है आज की डेट में, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा कि कंसिक्वेंसेस ऐसे हो गए हैं कि आजकल ये भी नहीं पता चलता है, कभी बारिश हो जाती है, कभी जब आपकी धूप आती है, कभी आ, मतलब सर्दी का जो मौसम होता है कभी वो कम हो जाता है, कभी बढ़ जाता है। इस तरीके से ये सारी प्रॉब्लम होने लगी है। अर्थ की किसी स्थिति में अगर हम देखें तो एक हिस्से में बहुत ज्यादा बारिश हो जाती है, एक हिस्से में बहुत कम बारिश होती है। ये सारे जो कारण होते हैं ये इसी के कारण हो रहे हैं, ठीक है। अब देखिए यदि वृक्षों की इसी प्रकार अनवरत कटाई चलती रही तो वर्षा एवं भूमि की उर्वरकता में भी कमी आ जाएगी, तो ये ये इसका कंसिक्वेंसेस हो जाएगा। वर्षा में कमी तो आएगी ही आएगी, लेकिन भूमि की जो उर्वरकता है, फर्टिलिटी ऑफ द अर्थ, ये भी क्या होती जा रही है, धीरे धीरे कम होती जा रही है। इसके अतिरिक्त फ्लड और सूखे ड्रॉट्स जैसी प्राकृतिक आपदाओं की भी संभावनाएं बढ़ जाती हैं। देखिए मेन रीजन है प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है, पौधे भोजन बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की का उपयोग करते हैं, ठीक है। कम वृक्षों का अर्थ क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड के उपयोग में कमी आएगी। जब पेड़ ही नहीं होंगे उतनी कार्बन डाइऑक्साइड यूज ही नहीं होगी। बाकी हम जो निकाल रहे हैं कार्बन डाइऑक्साइड अलग अलग तरीकों से, एक तो हम अपने सांस के माध्यम से, श्वसन क्रिया के माध्यम से छोड़ रहे हैं, दूसरा आप ऑटोमोबाइल्स यूज कर रहे हो, दुनिया भर की चीजें आप यूज कर रहे हो, तो उन सबसे कार्बन डाइऑक्साइड आ रही है, तो वायुमंडल में इसकी मात्रा क्या हो रही है, बढ़ रही है, ठीक है। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी द्वारा उत्सर्जित ऊष्मीय विकिरणों का प्रग्रहण कर लेती है, ठीक है। मतलब क्या करती है कार्बन डाइऑक्साइड उनको वहीं पकड़ के रख लेती है, एक तरीके से ऐसा सोचना चाहिए, वो वापस नहीं जाने देती है। ठीक है तो इसकी मात्रा में वृद्धि के परिणाम स्वरूप विश्व उष्णन होता है मतलब क्या हो रहा है? ग्लोबल वार्मिंग। ठीक है, ये आपका ग्लोबल वार्मिंग इस चीज से बढ़ती जा रही है, मतलब ग्लोबल वार्मिंग को अगर आपको कम करना है तो ज्यादा से ज्यादा पेड़ आपको लगाने होंगे। ठीक है, तो कुल मिला के पृथ्वी के ताप में वृद्धि के वृद्धि के जल चक्र का भी संतुलन बिगड़ता है और वर्षा दर में भी कमी आती है, जिसके कारण आपका सूखा भी पड़ता है। तो इतने सारे कंसिक्वेंसेस कंसिक्वेंसेस इसके हो जाएँगे। इसके अलावा जो आपका मृदा के गुणों में परिवर्तन आने का भी मुख्य कारण क्या है? वनोन्मूलन, डिफॉरेस्टेशन। मतलब जो आपका सॉइल है, सॉइल आज की डेट में आ, कम फर्टाइल हो गई है, तो हमें उर्वरक ज्यादा से ज्यादा यूज करना पड़ रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीजें ये डिफॉरेस्टेशन के कारण ही आ रहा है। ठीक है, किसी क्षेत्र की मृदा के भौतिक गुणों पर वृक्षारोपण और वनस्पति का बहुत प्रभाव पड़ता है। ठीक है, खैर इन सब चीजों को हम ज्यादा डिटेल में यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे। देखिए, जो वृक्ष होते हैं आपको पता होगा कि जो मृदा का अपरदन होता है उसको रोकते हैं। भूमि पर भूमि पर वृक्षों की अगर कमी होगी तो मृदा अपरदन अधिक होगा। मृदा की जो ऊपरी परत होगी उसके हटने से नीचे कठोर चट्टानें दिखाई देने लगती हैं। देखिए, आपने फर्स्ट चैप्टर में हमने आपको बताया था कि जो अर्थ है, अर्थ की जो केवल अपर लेयर है, ठीक है, कुछ आ, कुछ फिट्स तक की अगर हम बात करें तो ये अपर लेयर ही जो है जो आपकी कृषि के लिए उपयुक्त है। अगर आप ये चाहें कि आप इस हिस्से को उखाड़ के फेंक दें और यहाँ नीचे खेती करें तो यहाँ तो आपको चट्टानें मिलेंगी, या ना तो वो सॉइल फर्टाइल होगी, ना ही आप वहां पे कोई ऐसी परिस्थिति बना पाओगे जो आपकी कृषि के लिए उपयोग होगी। क्योंकि देखिए, ह्यूमस जो होता है आपका मृदा में, उसकी आ, कमी हो जाएगी, क्योंकि ह्यूमस जो है वो कहाँ है आपका, इस ऊपरी हिस्से में। तो ह्यूमस यहाँ पे आपका क्या होने लगेगा, कम होने लगेगा। तो ह्यूमस कम होगा तो उर्वरकता भी अपेक्षाकृत कम होने लगेगी और धीरे धीरे उर्वर भूमि आपकी मरुस्थल में परिवर्तित हो जाएगी। और इसको क्या कहते हैं हम, मरुस्थलीकरण कहते हैं इसको, मरुस्थलीकरण। अब मरुस्थलीकरण मरुस्थलीकरण जो है आपका, इसको इंग्लिश में बोलते हैं, देखिए मरुस्थल को क्या बोलते हैं, डिजर्ट बोलते हैं, ठीक है, D E S E R T, ठीक है। तो डेसर्टिफिकेशन जो होगा उसको बोलेंगे हम मरुस्थलीकरण। अब देखिए, एक और डिफॉरेस्टेशन से प्रॉब्लम होती है कि जो मृदा की जल धारण क्षमता होती है कि वो पानी को रोक के रखती है, water holding capacity of the soil, ठीक है। तो ये डिफॉरेस्टेशन से इसकी क्षमता में भी कमी आती है। और होता क्या है, भूमि की ऊपरी सतह से जल के नीचे की ओर अंतःस्रवण पर भी विपरीत प्रभाव पड़ता है इसके कारण, ठीक है। तो ये जो जिसको हम बोलते हैं इनफिल्ट्रेशन रेट जो होती है आपकी सॉइल की, वो भी धीरे धीरे क्या होती जाती है, कम होती जाती है और इसी के परिणाम स्वरूप बाढ़ आती है। इसके अलावा मृदा के जो गुण होते हैं जैसे पोषक तत्व हो गए, गठन, ये भी वनोन्मूलन के कारण प्रभावित होते हैं। तो इतने सारे कंसिक्वेंसेस इसके होते हैं। मतलब सिर्फ अगर आप पेड़ काटोगे तो आप कुल मिला के आपकी जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनको आप खत्म करने की कोशिश कर रहे हो। देखिए, अब हम बात यहाँ पे करते हैं, अब तो हमने पेड़ पौधों की बात कर ली, अब हम बात करते हैं वन एवं वन्य प्राणियों का संरक्षण। यहाँ पे हम प्रमुख रूप से जो आपकी different different wild life sanctuaries हैं, नेशनल पार्क्स हैं, इन सब चीज़ों के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। देखिए, यहाँ पे आपने पचमढ़ी के बारे में सुना होगा। पचमढ़ी में जैव मंडलीय संरक्षित एक क्षेत्र है जिसको हम बोलते हैं Pachmarhi biosphere reserve, Pachmarhi biosphere reserve. यहाँ पर क्या होता है, इस क्षेत्र के जो पौधे हैं और जंतु हैं वो ऊपरी हिमालय की श्रृंखलाओं एवं निचले पश्चिमी घाट के समान है। यहाँ पे उनको इस तरीके से मेंटेन करा जाता है, इनके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। और इसमें देखिए क्या है कि जैविक महत्व के जो क्षेत्रों का संरक्षण है वो हमारी राष्ट्रीय परंपरा का एक भाग है। ये हमें करना बहुत जरूरी है, फूड चेन के लिए बहुत आवश्यक है। हर एक पेड़ जरूरी है, हर एक आपका छोटे से छोटा माइक्रो ऑर्गेनिज्म से लेके आपका एलिफेंट जैसे जो जानवर हैं वो तक आपके लिए जरूरी होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके अलावा देखिए क्या होता है कि हम हमारे जो व्यक्तिगत प्रयास हैं या जो समाज जो प्रयास कर रहा है उनके अतिरिक्त कई सरकारी एजेंसियां भी हैं जो वनों और वन्य जंतुओं की सुरक्षा हेतु कार्यरत हैं। सरकार भी इनके जो सुरक्षा और संरक्षण हेतु नियम बनाती है और अलग अलग नीतियां गवर्नमेंट ने बनाई हुई, जैसे आपने टाइगर रिजर्व के बारे में सुना होगा, टाइगर रिजर्व बनाया हुआ है क्योंकि ये टाइगर रिजर्व जो है वो एंडेंजर्ड एनिमल्स में आपके आ गए हैं, ठीक है। तो टाइगर्स जो हैं अब धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं, गिने चुने मतलब हम इनको आज की डेट में उंगलियों पे गिन सकते हैं, इतने से बचे हुए हैं। तो इनको बचाना भी हमारे लिए जो फूड चेन है उसके लिए बहुत बहुत आवश्यक है। इसलिए गवर्नमेंट इनको लेके इतना चिंतित है, इसलिए अलग अलग नीतियां गवर्नमेंट बना रही है, ठीक है। तो इनके लिए वन्य जंतु अभयारण्य, राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र, मतलब wild life sanctuaries, national parks और बायोस्फीयर रिजर्व यहाँ पर बनाए गए, जहां पे अलग अलग पौधों और जंतुओं के को संरक्षण दिया जाता है और उनको सुरक्षित रखा जाता है, ठीक है। अब इनके बारे में देखिए, अब यहाँ पे हम सबसे पहले तो बात करते हैं बायोस्फीयर की। बायोस्फीयर क्या होता है? देखिए, जैव मंडल या बायोस्फीयर पृथ्वी का एक भाग होता है जिसमें सजीव पाए जाते हैं, ठीक है, अथवा जो जीवन यापन के योग्य है। मतलब वहां पे अगर पेड़ पौधे हैं तो इनकी अनुकूलित परिस्थितियां भी होंगी, वहां पे अगर जंतु हैं तो जंतुओं को जिस माहौल में जो एनिमल्स हैं वो जिस माहौल में रहना चाहते हैं वहां पे इस तरीके का माहौल प्रोवाइड होता है, ठीक है। ऐसी जैव विविधता, जैव विविधता का मतलब होता है बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, या इसको हम शॉर्ट में बायोडाइवर्सिटी के भी नाम से जानते हैं, बायोडाइवर्सिटी। अब बायोडाइवर्सिटी का मतलब क्या होता है? पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न जीवों की जो प्रजातियां हैं उनके पारस्परिक संबंध हैं, और मतलब पारस्परिक संबंध मतलब एक एक दूसरे से पेड़ों का जंतुओं से क्या संबंध है, एक जंतु का दूसरे जंतु से क्या संबंध है, ये सारी चीजें। इसके अलावा इन सब चीजों का विभिन्न विभिन्न जीवों की प्रजातियों का पर्यावरण से क्या संबंध है, ये सारी चीजें हम जैव विविधता में डिस्कस करते हैं। ये एक पूरी साइंस की जो है आपकी एक पूरी अलग ब्रांच ही ये होती है, बायोडाइवर्सिटी, ठीक है। तो ये सब चीजें उसमें ही हम आ, बात करते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे हम बात करेंगे आपका फ्लोरा और फौना के बारे में। तो देखो फ्लोरा जो होता है उसको हम बोलते हैं वनस्पति जात और इसको बोलते हैं हम प्राणी जात। और ये दोनों ही आपके फ्लोरा और फोना होते हैं। Flora F L O R A F A U N A flora and fauna. तो ये नाम से आपको यहाँ पे समझ में आ जाना चाहिए कि वनस्पति जात, वनस्पति से संबंधित है, प्राणी जात मतलब एनिमल से संबंधित है, ठीक है। तो ये और इनके आवासों के संरक्षण हेतु संरक्षित क्षेत्र चिन्हित किए गए हैं, जिनको अभ्यारण्य, राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र इनको हम कहते हैं। इसमें आपका वृक्षारोपण, कृषि, चारागाह, वृक्षों की कटाई, शिकार, खाल प्राप्त करने हेतु शिकार, इन क्षेत्रों में पूरे तरीके से इनको निषिद्ध किया हुआ है। मतलब यहाँ पे आप ये सारे काम बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इनमें देखिए जैसे आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी अभ्यारण्य है, ठीक है, तो यह क्षेत्र जहाँ जंतु और उनके आवास किसी भी प्रकार के विक्षोभ से सुरक्षित रहते हैं, मतलब वहाँ पे किसी भी प्रकार का डिस्टर्बेंस उनके लिए नहीं होता है। ऐसे आपके नेशनल पार्क होते हैं, नेशनल पार्क भी ऐसे ही होते हैं, लेकिन ये आ, मतलब जो एनिमल्स हैं वो फ्रीली अपना आवास यूज कर सकते हैं और जो अलग अलग नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो अपने वहाँ पे यूज कर सकते हैं। ऐसे ही आपका जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र होता है, तो ये आपका वन्य जीवन, पौधों और जंतु संसाधनों और उनके क्षेत्र के आदिवासियों के पारंपरिक ढंग से जीवन यापन हेतु विशाल संरक्षित क्षेत्र होता है। मतलब यहाँ पे ट्रेडिशनल लाइफ ऑफ ट्राइबल्स भी देखने को मिलेगी, एनिमल रिसोर्सेज भी देखने को मिलेंगे, ये सारी चीजें अपने को यहाँ पे देखने को मिलती हैं। अब इनके बारे में हम वन बाय वन सारी चीजों को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में। तो देखिए बायोस्फीयर रिजर्व जिसको हम जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र कहते हैं, जैसे अगर हम पचमढ़ी की बात करते हैं तो पचमढ़ी का जो है आपका बायोस्फीयर रिजर्व, उसमें आपका एक बोरी अभ्यारण्य है और एक पचमढ़ी अभ्यारण्य है, इसके अलावा एक नेशनल पार्क है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा नेशनल पार्क। तो ये तीन जो हैं आपके, इनको मिला के पूरा एक बायोस्फीयर रिजर्व बनाया गया है। बायोस्फीयर रिजर्व इन दोनों से कहीं ज्यादा होता है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि नेशनल, एक नेशनल पार्क और दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मिला के बायोस्फीयर रिजर्व यहाँ पर बनाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको अलग अलग प्रकार के जंतु, पौधे, इवन जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी अलग अलग प्रजातियाँ देखने को मिल सकती हैं, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है। और इसके अलावा किसी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के अंतर्गत अन्य संरक्षित क्षेत्र भी हो सकते हैं, जैसे पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र में सतपुड़ा नामक एक राष्ट्रीय उद्यान, बोरी और पचमढ़ी नामक दो वन्य जंतु अभ्यारण्य आते हैं। तो ये पूरा बनता है आपका बायोस्फीयर रिजर्व। अब देखिए इसमें पेड़ पौधे और इनकी बात अगर हम करते हैं तो जो आपके जंतु होते हैं या पौधे एक क्षेत्र विशेष में वो पाए जाते हैं, तो उस पर्टिकुलर उस विशेष क्षेत्र में पाए जाने वाले जो पेड़ पौधे हैं उस क्षेत्र के वनस्पति जात, ठीक है, वनस्पति जात यानी कि फ्लोरा, और जंतु, जीव जंतु जो होते हैं उनको प्राणी जात कहते हैं, मतलब फोना ये होते हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें जो साल है, सागौन, आम, जामुन, सिल्वर फर्न, अर्जुन, ये सब वनस्पति जात हैं, ठीक है। मतलब ये क्या होंगे आपके, ये होंगे आपके फ्लोरा। ऐसे ही आपका जैसे चिंकारा हो गया, नीलगाय हो गया, बार्किंग हिरण हो गया, चीतल, तेंदुआ, जंगली कुत्ता, भेड़िया, ये सारे पचमढ़ी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के क्या होंगे, फोना, प्राणी जात। तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है एग्जाम में, ठीक है। तो फ्लोरा और फोना ये चीज होता है। इसके बाद विशेष क्षेत्रीय जो प्रजाति होती है जिसको हम बोलते हैं एंडेमिक स्पीसीज, ठीक है। और एंडेमिक स्पीसीज या विशेष क्षेत्रीय प्रजाति का मतलब क्या होता है कि एक पर्टिकुलर कोई भी प्रजाति है, चाहे वो जंतु की हो, चाहे वो आ, मतलब वो फ्लोरा भी हो सकता है, वो फोना भी हो सकता है, वो पर्टिकुलर उसी एरिया में पाई जाती है और उसको उस एरिया में संरक्षण देना सबसे ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। तो पौधे एवं जंतुओं की वह स्पीसीज जो किसी विशेष क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाती है उसे विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज या एंडेमिक स्पीसीज कहते हैं, एंडेमिक स्पीसीज, ठीक है। ये आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है क्वेश्चन, ठीक है। ये as it is same question पूछा था एंडेमिक स्पीसीज का। देखिए जो क्वेश्चन मुझे याद, मैंने पढ़े हुए हैं, याद आ जाते हैं तो मैं बताता जाता हूँ, बाकी इसका मैं अलग से बना दूंगा वीडियो के कौन कौन से क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए, तो थोड़े से कुछ चैप्टर्स हो जाएं तो सारे इकट्ठे करके मैं बना के बता दूंगा आपको। अब देखिए ये जो प्रजातियां हैं, ठीक है ना, एंडेमिक स्पीसीज हैं, ये जरूरी नहीं है कि अन्य किसी क्षेत्र में प्राकृतिक रूप से पाई जाती हों, ठीक है। तो ये इनकी एक खास बात होती है। और ये किसी प्रकार का एक पौधा हो सकता है या जंतु भी हो सकता है, किसी विशेष क्षेत्र में, किसी विशेष स्टेट में या देश की किसी विशेष क्षेत्र में भी ये पाए जा सकते हैं, कहीं भी पर भी, कहीं पर भी पाए जा सकते हैं, ठीक है। ये चीज आपकी यहाँ पे होती है। जैसे अगर हम यहाँ पे एग्जाम्पल वाइज बात करते हैं कि जो बायोस्फीयर रिजर्व है पचमढ़ी का, वहां पे साल और जो जंगली आम है वो वहां की एक विशेष क्षेत्रीय वनस्पति जगत का उदाहरण है, ठीक है। ऐसे ही एक भारतीय विशाल गिलहरी जिसको हम जाइंट स्क्वेरल्स बोल, जाइंट स्क्वेरल बोलते हैं, वो और एक वहां पे उड़ने वाली जो गिलहरी होती है, ठीक है, फ्लाइंग स्क्वेरल, ये उस पर्टिकुलर पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के कौन से हो जाएंगे, विशेष क्षेत्रीय प्राणी, एंडेमिक स्पीसीज हो जाएंगे, ठीक है। तो और दूसरी चीज क्या होती है, इनके जो आवास हैं वो नष्ट होने, बढ़ती हुई जनसंख्या एवं नई स्पीसीज के प्रवेश से विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज के प्राकृतिक आवास पर प्रभाव पड़ सकता है तथा इनके अस्तित्व को भी खतरा पड़ सकता है, ठीक है। तो ये चीजें होती हैं। अब देखिए ये यहाँ पे आप एग्जांपल में देख सकते हैं कि जैसे ये आपका जंगली आम, वाइल्ड मैंगो का पेड़ है, ठीक है। ऐसे ये आपकी जो जाइंट स्क्वायरल है, ठीक है, वो है।
अब देखिए स्पीसीज के बारे में अगर बात करें तो स्पीसीज क्या होती है? एक सजीवों की समष्टि का वह समूह है जो एक दूसरे से अंतर्जनन करने में सक्षम होते हैं। मतलब is a group of population which are capable of interbreeding मतलब एक इंटरब्रीडिंग एक कर, कर सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि एक जाति के सदस्य केवल अपनी जाति के सदस्यों के साथ अन्य जाति के सदस्यों को छोड़कर जननक्षम संतान उत्पन्न कर सकते हैं। ठीक है, ये सिंपल सा इसका फंडा होता है। ठीक है, और एक ही जाति के सदस्यों में सामान्य लक्षण पाए जाते हैं। स्पीसीज का मतलब सीधा सीधा होता है कि पर्टिकुलर जैसे ह्यूमन स्पीसीज की अगर हम बात करते हैं, या जैसे एक बंदरों की एक अलग प्रजाति हो गई है तो वो एक स्पीसीज हो जाएगी इस तरीके से। अब हम बात करते हैं यहाँ पे वन्य प्राणी अभयारण्य के बारे में, तो ये आपका होगा क्या, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। देखिए अब यहाँ पे जो आपकी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज या वन्य प्राणी अभयारण्य होते हैं, इनमें वो ये एक्चुअली वो स्थान होते हैं जहाँ पर प्राणियों को अथवा जंतुओं को मारना या शिकार करना अथवा पकड़ना पूर्णतः निषिद्ध होता है। मतलब यहाँ पे आप ये काम बिल्कुल भी नहीं कर सकते हो। ठीक है, इस, इस जो एरियाज होते हैं इनमें आप ना तो कृषि कर सकते हो ना आप इनको अतिक्रमण कर सकते हो। लेकिन फिर भी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जो संरक्षित वन भी जीवों के लिए सुरक्षित अब नहीं रहे, क्योंकि इनके आसपास के जो क्षेत्रों में रहने वाले लोग होते हैं तो उनका किनका वनों का अतिक्रमण करके उनको नष्ट करने लग गए हैं। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम धीरे धीरे होती जा रही है। ठीक है, अब जो आपका आ, जो एक पर्टिकुलर एक अभयारण्य होता है, इसमें किसी मतलब पर्टिकुलर एक किसी जीव को या एक से ज्यादा जीवों को संरक्षण प्रदान किया जाता है, मतलब स्पेशल केयर उनके लिए की जाती है। तो उनमें जैसे आपका जैसे काला हिरण हो गया, श्वेत आँखों वाला हिरण हो गया, हाथी हो गया, सुनहरी बिल्ली हो गई, गुलाबी सिर वाली बतख, घड़ियाल, कच्छ मगरमच्छ, अजगर, गेंडा, ये सारे जो हैं वन्य प्राणी अभयारण्य में सुरक्षित एवं संरक्षित इनको किया गया, इनको वही माहौल दिया गया है जो माहौल इनको चाहिए होता है, ताकि ये ज्यादा से ज्यादा सरवाइव कर पाएं। अब जैसे आप छोटे-छोटे सांप होते हैं, जैसे बिच्छू होते हैं, सांप होते हैं, ये सारे होते हैं, अगर ये हमारे माहौल में आ जाते हैं तो हम इनको क्या करते हैं, हम सबसे पहले इनको पकड़ के मारते हैं, क्योंकि हमें इनसे खतरा महसूस होता है। जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए, इनको पकड़ के हमें कहीं जंगल में छोड़ देना चाहिए ताकि ये गलती से यहाँ पे आ जाते हैं तो ये अपनी जगह पे पहुँच जाएं। अब इनको अलग अलग संरक्षण दिया गया है। अभी आपने हाल में ही सुना होगा सलमान खान का जो केस चल रहा है, तो इनको पांच साल की सजा हो गई है। ठीक है, तो ये यही एक कारण है कि इनके लिए गवर्नमेंट ने नीतियां बना रखी हैं, कानून बना रखे हैं, ये सारी चीजें बना रखी हैं ताकि इनको खत्म नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो भारतीय अभयारण्य में अनूठे दृश्य भूमि, अनूठे दृश्य भूमि जो आपके होते हैं, बड़े समतल वन होते हैं, पहाड़ी वन होते हैं, बड़ी नदियों के डेल्टा व झाड़ी समूह अथवा बुशलैंड, ये सारी चीजें इसमें आपकी हो सकती हैं। ठीक है, अनूठे जो अनूठे दृश्य भूमि का मतलब हो गया कि जो मतलब अलग लैंडस्केप्स जो होते हैं, ठीक है, वो यहाँ पे पाए जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपकी इनमें होती हैं, ठीक है। फिर हम बात करते हैं नेशनल पार्क के बारे में। तो नेशनल पार्क भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का थोड़ा सा एक मान के चलिए कि बड़ा सा हिस्सा होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है कि विशाल आरक्षित क्षेत्र होते हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से बड़े होते हैं और पर्यावरण के संपूर्ण संघटकों का संरक्षण करने में ये पर्याप्त होते हैं, इसलिए इनको राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है, ठीक है। इसमें वनस्पति जात, प्राणी जात, दृश्य भूमि तथा ऐतिहासिक वस्तुओं का संरक्षण भी किया जाता है। मतलब यहाँ पे लैंडस्केप्स भी होते हैं आपके, और इसके अलावा जो ऐतिहासिक वस्तुएँ होती हैं, ठीक है ना, हिस्ट्री से संबंधित कोई भी, तो उनका भी संरक्षण यहाँ पे किया जाता है, ठीक है। जो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है वो भारत का प्रथम आरक्षित वन है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान भारत का प्रथम आरक्षित वन है, ठीक है। तो ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। अब देखिए कि जो सर्वोत्तम किस्म की टीक होती है, टीक जो होता है इसको सागौन को बोलते हैं, ठीक है, वो इस वन में मिलती है, ठीक है। तो ये बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका पॉइंट है। अब देखिए जो आपका सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान की चट्टानों में आवास शरण भी स्थित है, मतलब जो आपने सुना सुना होगा रॉक शेल्टर्स के बारे में, ठीक है, जैसे आपका भीमबेटका है, भीमबेटका के बारे में आपने सुना होगा, तो रॉक शेल्टर्स जो हैं वो आपके यहाँ पर भी अवेलेबल हैं। इनमें वनों में मनुष्य की गतिविधियों के प्रागैतिहासिक मतलब प्री हिस्टोरिक प्रमाण भी है, जिससे हमें आदि मानव के जीवन यापन के बारे में भी पता चलता है, ठीक है। कुछ पेंटिंग्स हैं, कलाकृतियां भी यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। और जो पचमढ़ी का जैवमंडल संरक्षित क्षेत्र है उसमें पचपन चट्टान आवास की पहचान की जा सकी है, ठीक है ना, मतलब चट्टान आवास मतलब रॉक शेल्टर्स की यहाँ पे बात कर रहे हैं, ठीक है। और जंतु एवं मनुष्य को इन कलाकृतियों में लड़ते हुए, शिकार करते हुए, नृत्य करते हुए, वाद्य यंत्रों को बजाते हुए दर्शाया गया है। आज भी अनेक आदिवासी ऐसे हैं जो आज भी जंगलों में ही रह रहे हैं, ठीक है। अब ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जिस प्रकार के जो जैसे वाघ हो गया यहाँ पे, आपका जंगली भैंसा हो गया। जंगली भैंसा नॉर्मली आपको यहाँ नहीं, अलग नहीं मिलते हैं, जनरली नेशनल पार्क्स में ही अवेलेबल होते हैं। ऐसे ही आपका ये देखिए बारहसिंगा हो गया, ठीक है, ये सारे आपके यहीं पर ही मिलते हैं। इसके अलावा एक और चीज है सतपुड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र। इसका मतलब क्या हुआ, Satpura tiger reserve. Satpura tiger reserve actually project tiger जो है बाघों के संरक्षण के लिए सरकार ने ये स्कीम एक बनाई थी, ठीक है, या इसको बाघ परियोजना के नाम से भी जानते हैं। तो आपको काफी कुछ पता होगा इसके बारे में, तो ज्यादा डिटेल में हम नहीं जा रहे हैं इसमें। अब देखिए यहाँ पे जो आपका बाघ है, बाघ उन स्पीसीज में से एक है जो धीरे धीरे हमारे वनों से विलुप्त हो रहे हैं, ठीक है। लेकिन जो सतपुड़ा आरक्षित क्षेत्र है यहाँ पर बाघों की संख्या में वृद्धि हो रही है। अभी डेटा थोड़ा सा देखिए पुराना हो सकता है, क्योंकि अभी अगर हम मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो मध्य प्रदेश मेरे ख्याल से दूसरे या तीसरे नंबर पे पहुँच चुका है। पहले नंबर पे था से कुछ टाइम पहले जब जो आपके टाइगर्स थे उनकी गिनती होती है, ठीक है। तो जब अच्छा इससे संबंधित एक वीडियो मैंने बनाया था टाइगर का सेंसस के बारे में, ठीक है, उससे काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं टाइगर सेंसस जो है, ठीक है। तो इसको आप एक बार ज़रूर देख लें। और इसमें सारी चीज़ें मैंने ये बताई हुई हैं कि कहाँ पे कितने टाइगर्स होते हैं और क्या सारी चीज़ें इनकी होती हैं, सब कुछ उसमें बताया हुआ मैंने, इसलिए हमें यहाँ पे इनको डिस्कस नहीं कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन ऐसे जो एनिमल्स होते हैं, ठीक है, जिनको एक मतलब विलुप्त होते जा रहे हैं, ठीक है ना, विलुप्त प्राय जंतु इनको कहा जाता है या फिर संकटापन्न जंतु इनको कहा जाता है। इंग्लिश में इसको बोला जाता है एंडेंजर्ड एनिमल्स, एंडेंजर्ड एनिमल्स इनको कहा जाता है। ठीक है, तो इनको आ, मतलब अब वो परिस्थितियाँ वैसी नहीं मिल पा रही हैं, जैसे आप डायनासोर्स हैं, डायनासोर्स को वो परिस्थितियाँ नहीं मिली तो धीरे धीरे वो विलुप्त हो गए हैं। ठीक है, अब जो कुछ जीव है उनके प्राकृतिक आवास में व्यवधान होने से उनके अस्तित्व को भी खतरा पैदा हो गया है। मतलब उनकी परिस्थितियाँ अब हम वैसी नहीं बन पा रही हैं, क्योंकि ज्यादातर वनों के ऊपर अतिक्रमण हो गया है या तो वन काट दिए गए हैं, तो ये तो रहते तो जंगलों में ही हैं। ठीक है, अब जंगल ही नहीं होंगे तो ये कहाँ रहेंगे, तो धीरे धीरे विलुप्त होंगे। तो एंडेंजर्ड एनिमल्स ये कहलाते हैं, ये एग्जाम में पूछा जा सकता है आपका। ठीक है, अब जैसे जो कुछ, अच्छा एक चीज और है, जरूरी, ऐसा जरूरी नहीं कि जो सिर्फ छोटे एनिमल्स होते हैं, बड़े एनिमल्स होते हैं, उनको ही संरक्षण दिया जाता है। बहुत सारे ऐसे छोटे एनिमल्स भी हैं जिनको भी संरक्षण अलग अलग जगह दिया जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो बड़े जंतुओं की अपेक्षा छोटे प्राणियों के विलुप्त होने की संभावना कहीं अधिक होती है। जैसे हम सांप, मेढक, छिपकली, चमगादड़, उल्लू, इनको निर्दयता से मार डालते हैं और पारितंत्र में उनके महत्व के विषय में सोचते भी नहीं है। उनको मारकर हम स्वयं को हानि पहुँचा रहे हैं। ठीक है, फूड चेन जो होती है, एक एक आपका जंतु होता है, एक एक जीव होता है आपका, वो इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, यद्यपि भी आकार में छोटे हैं परंतु पारितंत्र में उनके योगदान को अनदेखा नहीं किया जा सकता। वे आहार जाल यानी फूड चेन एवं आहार श्रृंखला के भाग हैं। ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस टाइप के जो जो एनिमल्स हैं, मतलब फूड चेन्स जो बनाते हैं या फूड वेब्स जो बनाते हैं, इनको कभी भी हमें मानना नहीं चाहिए, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हम अपने इकोसिस्टम को ही इससे बिगाड़ रहे हैं। ठीक है, किसी क्षेत्र के सभी पौधे, देखिए अभी यहाँ पे एक डेफिनेशन है, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। किसी क्षेत्र के सभी पौधे, प्राणी एवं सूक्ष्म जीव अजैव घटकों जैसे जलवायु, भूमि, नदी, डेल्टा इत्यादि संयुक्त रूप से किसी पारितंत्र का निर्माण करते हैं। ये होता है आपका पारितंत्र, जिसको हम क्या बोलते हैं, इकोसिस्टम। इंग्लिश में बोलते हैं इसको हम इकोसिस्टम। अब देखिए, अब जो आपके जो जो ऐसी स्पीसीज हैं या जो जिनको जो एंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, संकटापन्न स्पीसीज हैं, ये जो खत्म हो रही है, इनका जो पूरा डेटा होता है उसको एक रेड डेटा बुक होती है, रेड डेटा बुक या रेड डाटा पुस्तक होती है, उसमें इनको, इनका जो पूरा रिकॉर्ड है वो रखा जाता है और पौधे, जंतुओं और जो अन्य स्पीसीज हैं उनके लिए अलग अलग रेड डेटा बुक्स अवेलेबल हैं। ठीक है, आप अगर देखना चाहते हैं तो ये वेबसाइट का एड्रेस यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पे आप इनको चेक भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये रेड डेटा बुक में क्या रखा जाता है ये आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं प्रवास के बारे में, माइग्रेशन। आपने कई बार देखा होगा कि कई बार बहुत सारे एक, एक, एक बहुत सारे पक्षी होते हैं एक साथ आते हैं कुछ टाइम के लिए वहाँ पर रहते हैं और उसके बाद एक पर्टिकुलर एरिया एरिया में रहते हैं और उसके बाद वहाँ से उड़ के वापस चले जाते हैं। तो ये जो होते हैं इन जो पक्षी होते हैं उनको बोलते हैं माइग्रेटरी बर्ड्स मतलब प्रवासी पक्षी। तो ये जो प्रवासी पक्षी आते हैं एक्चुअली क्या होता है जलवायु परिवर्तन के कारण बहुत दूर दूर से मतलब कई हज़ार किलोमीटर तक से ये आ जाते हैं। तो जलवायु में परिवर्तन के कारण प्रवासी पक्षी प्रत्येक वर्ष सुदूर क्षेत्रों से एक निश्चित समय पर उड़कर आते हैं, यहाँ पर अंडे देने के लिए आते हैं, क्योंकि उनके मूल आवास में बहुत अधिक शीत के कारण वह स्थान उस समय जीवन यापन हेतु अनुकूल नहीं होता है। तो ऐसे पक्षी जोड़कर सुदूर सुदूर क्षेत्रों तक लंबी यात्रा करते हैं, प्रवासी पक्षी कहलाते हैं। तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ठीक है तो इतने आपके पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट होंगे। इसके बाद है कागज़ का पुनः चक्रण। देखिए, अगर आप वनों को बचाना चाहते हो, डिफॉरेस्टेशन करने का एक सबसे अच्छा आ, मतलब डिफॉरेस्टेशन अगर आपको बचाना है तो सबसे अच्छा रीजन है कि जो आपका पेज है, पेपर है, उसका आपको रिसाइकिल करना होगा। ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि एक टन कागज़ प्राप्त करने के लिए करीब सत्रह हरे भरे वृक्षों को, ठीक है ना, पूरे तरीके से डेवलप्ड जो ट्रीज होते हैं, सत्रह ट्रीज होते हैं, उनको काट दिया जाता है। ठीक है, लेकिन उस कागज़ का जो जो कागज़ बनाया जाता है, इससे अगर हम उसको रिसाइकिल करें तो इससे हम कई गुना आपके पेड़ बचा सकते हैं। ठीक है, ऐसे ही आपका जो डिफॉरेस्टेशन उसको बचाने के लिए एक है आपका पुनर्वनरोपण। पुनर्वनरोपण मतलब क्या हुआ? रिफॉरेस्टेशन रिफॉरेस्टेशन। ठीक है, तो अगर आप रिफॉरेस्टेशन करते हो, अगर आप एक पेड़ काटते हो तो एक पेड़ काटने की जगह अगर आप दो पेड़ लगाते हो तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ होगी। तो ये केवल दो ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आप पेड़ों को बचा सकते हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा वृक्षारोपण इसलिए हमको करना चाहिए। तो ये इतने पॉइंट यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट थे इस वीडियो में। इसके अलावा कुछ हैं आपके पॉइंट्स कि जैसे विश्व में जो जंगली बाघों की आधी से अधिक संख्या जो है वो भारत में पाई जाती है। इसी प्रकार पैंसठ एशियन हाथी, पचासी परसेंट एक सींग वाले गैंडे और हंड्रेड परसेंट एशियन शेर भारत में ही पाए जाते हैं। ठीक है, एशियन शेर जो है आपके, इसके बारे में अभी हाल में हमने किसी वीडियो में भी डिस्कस किया था। जो गिर राष्ट्रीय उद्यान है आपका, उसमें जनरली ये पाए जाते हैं, उसके लिए फ़ेमस है। ठीक है, विश्व के 12 बड़े जैव विविधता वाले देशों में भारत का छठा स्थान है। ठीक है, वो विश्व के 34 जैव विविधता तप्त स्थलों में से दो भारत में स्थित हैं। यह है पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट, और यह क्षेत्र जैव विविधता के बहुत धनी है। ठीक है, आज वन्य प्राणियों को सबसे अधिक खतरा अतिक्रमण से उनके आवास नष्ट होने का है। और भारत में विश्व की संकटापन्न स्पीसीज की जो संख्या है वो है एक सौ बहत्तर।
जो विश्व की संकटापन्न स्पीसीज का केवल दो दशमलव नौ प्रतिशत है। मतलब सिर्फ़ हमारी देश में ये सब नहीं हो रहा है, दुनिया भर में ये सब चीज़ें चल रही हैं। ठीक है तो इनमें पूर्वी हिमालय के जो तप्त स्थल हैं, उनमें पशु और पौधों की स्पीसीज को शामिल करते हुए लगभग एक वैश्विक संकटापन्न स्पीसीज हैं मतलब एक हैं एंडेंजर्ड स्पीसीज। और भारत में एशिया की कुछ दुर्लभ प्रजातियाँ जैसे कि बंगाल लोमड़ी, संगमरमरी में बिल्ली, एशियाटिक शेर, भारतीय हाथी, एशियन जंगली गधा, भारतीय गेंडा गौर, जंगली एशियाटिक जल भैंसा, ये सारी आपकी पाई जाती हैं। ये बहुत दुर्लभ प्रजातियाँ हैं, इसलिए इनका संरक्षण भी बहुत ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों तो ये था हमारा वीडियो और आ, कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द आपको ये कंप्लीट करवा सकूँ। Thank you.